जो बाहर की सुनता है वो बिखर जाता है, जो भीतर की सुनता है वो संवर जाता है। यानी कि दोस्तों जो यानी कि दोस्तों जो दूसरे के बातों में आता है वो उसका ज़िंदगी एकदम क्या बोलते हैं, एकदम बर्बाद सा हो जाता है। वही जो अपना सुनता है, जो खुद का सुनता है, वो ज़िंदगी में कुछ कर गुजरता है, ठीक है। इसलिए लोग क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, आप क्या कर रहे हैं उससे फ़र्क पड़ना चाहिए। और, और दूसरों के सुनने से आ, अच्छा है कि खुद के सुना जाए, ठीक है। इसलिए जो आपका मन करता है वही करे, आपका जो दिल करता है वही करे, ठीक है। इसलिए दूसरों को बातों में आके काम करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि अपने बातों में आकर ही काम करने की आवश्यकता है, ठीक है। तो जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। आज की क्लास में दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं, आज की क्लास में दोस्तों हम लोग जैसा कि आप सभी को बताएँ देखने वाले हैं कि जीवाणु के द्वारा होने वाले रोग, ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से दोस्तों एक प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आप लोग एग्जाम में देखने को मिलेगा, चाहे आप लोग किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे, चाहे आप लोग Jharkhand Mahila Supervisor की तैयारी कर रहे हैं, चाहे झारखंड सचिवालय की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप लोग झारखंड सहायक आचार्य की तैयारी कर रहे हैं, चाहे झारखंड पुलिस के, चाहे झारखंड दरोगा, चाहे जेपीएससी, चाहे सीडीपीओ, यानी कि झारखंड किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हेल्पफुल है, ठीक है। क्योंकि इससे प्रश्न पूछा जाता है और जो जो टॉपिक्स आप लोग प्रश्न पूछा जाता है वही आप लोग के लिए लेके आते हैं, ठीक है। एकदम एक भी वीडियो फालतू नहीं रहता, एकदम उसमें किसी न किसी आ, मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट आप लोग को टॉपिक रहता है, ठीक है। और उससे प्रश्न आप लोग को एग्जामिनेशन में देखने को मिलता ही है, एकदम हंड्रेड एंड टेन परसेंट दोस्तों, निश्चित रहिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज के हम लोग क्लास को देखिए, एक तरफ बीमारी के नाम दिया हुआ, एक तरफ उसके प्रभावित होने वाले अंग हैं, जीवाणु के नाम है एक तरफ और एक तरफ उसके लक्षण हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों टिटनेस, टिटनेस जो बीमारी होता है ये आप लोगों को तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है दोस्तों? तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। और इस जीवाणु के नाम क्या है दोस्तों? क्लोस्ट्रीडियम टेटेनी, ठीक है। इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखिए जब टिटनेस बीमारी होता है इसमें आप लोग लक्षण के क्या क्या रह सकते हैं कि तेज बुखार रहेगा, शरीर में ऐंठन रहेगा, जबड़ा बंद होना, ठीक है, यानी कि मुंह से थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं निकलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हैजा। हैजा बीमारी दोस्तों किस अंग को प्रभावित करता है? मानव शरीर के तो आंत को ये प्रभावित करता है। और इसका जीवाणु नाम की बात करते हैं तो we we vibrio cholerae है, ठीक है।
और इसमें क्या होगा, लगातार दस्त और उल्टियाँ होगा, ठीक है। ये लक्षण है दोस्तों हैजा बीमारी का। नेक्स्ट है आप लोग का टाइफाइड। टाइफाइड दोस्तों होने से क्या होता है, ये भी आंत को प्रभावित करता है और इसका जीवाणु नाम जान लीजिए साल्मोनेला टाइफी, ठीक है। और इसका लक्षण क्या है, तेज बुखार रहेगा, सी, अ, सर में पूरा दर्द देगा, है ना। नेक्स्ट है आप लोग का क्षय रोग। क्षय रोग दोस्तों ये, अ, फेफड़ा को प्रभावित करता है। किसको, फेफड़ा को प्रभावित करता है। और इसका आप लोग जीवाणु नाम जान लीजिए, माइकोबैक्टीरिया बैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, ये है आप लोग का। और इसमें प्रभ-, लक्षण देखिए, बार बार आप लोग खांसी के साथ साथ कफ आएगा, रक्त निकलने लगेगा, है ना, यानी कि खून निकलने लगेगा। देखिए डिप्थीरिया, डिप्थीरिया रोग दोस्तों देखिए श्वास नली को प्रभावित करता है। ये सबसे प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, इसीलिए हम लोग आ, आप लोग के लिए लेके आए हैं, ठीक है। तो देखिए डिप्थीरिया श्वास नली, देखिए इसमें आप लोग का कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी इसका जीवाणु नाम है, है ना। और इसमें क्या होता है कि सांस लेने में कठिनाई, दिक्कत होने लगता है, दम घुटने लगता है, ठीक है, और इसी से आदमी, अ, मर भी जाता है, ठीक है ना। प्लेग, प्लेग बीमारी क्या है, देखिए ये फेफड़ा को प्रभावित करेगा, कारव दोनों पैर के बीच को ये भी प्रभावित करता है, ठीक है। और इसका जीवाणु नाम जान लीजिए पास्चुरेला पेस्टिस, ठीक है, पास्चुरेला पेस्टिस हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, तेज बुखार आएगा, शरीर पर गिल्टियाँ आएगा, है ना, ये सब इसका प्रमुख लक्षण है। नेक्स्ट आप लोग काली खांसी, काली खांसी दोस्तों ये श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है, श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। इससे क्या होता है कि हीमोफिलस पर्टुसिस इसका जीवाणु नाम है, ठीक है। इसमें लगातार खांसी आने लगेगा, है ना। देखिए निमोनिया, निमोनिया दोस्तों ये फेफड़ा को प्रभावित करता है। इसका जीवाणु नाम जान लीजिए डिपको क्या है, डिप्लोकोकस न्यूमोनी, ठीक है, ये आपका जीवाणु नाम है। इसमें क्या होगा, तेज बुखार रहेगा, फेफड़ा में सूजन रहेगा, है ना, यानी फेफड़ा में दर्द रहेगा हल्का हल्का और तेज बुखार रहेगा। निमोनिया, आ, इसी को मतलब कहा जाता है। इसका अगर इस तरह का लक्षण रहेगा तो समझिए आप लोग को निमोनिया पाया है, राइट। कोढ़, कोढ़ देखिए, कोढ़ एक बीमारी होता है, है ना, कि भारत में, अ, झारखंड में ही सिर्फ पाया जाता है, है ना। देखिए ये तंत्रिका तंत्र और त्वचा को प्रभावित करता है। इसमें आप लोग का जीवाणु नाम जान लीजिए माइकोबैक्टीरियम लेफ्री है, ठीक है। और इसका लक्षण जान लीजिए, शरीर पर चकत्ते तंत्रिकाएं प्रभावित होती है, ठीक है।
नेक्स्ट है आप लोग का गोनोरिया, ठीक है। गोनोरिया जो कि मूत्र मार्ग को प्रभावित करता है। किस मार्ग को प्रभावित करता है? मूत्र मार्ग को प्रभावित करता है। जिसका जीवाणु नाम आप लोग जान लीजिए, नाइसेरिया गोनोरियाई, ठीक है, ये है आप लोग का। और इसमें मूत्र मार्ग में जो कि हल्का हल्का दर्द देने लगेगा, समझिए गोनोरिया बीमारी हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग का सिफिलिस। सिफिलिस से क्या होता है? इसमें शिश्न होता है, ठीक है, शिश्न अंग जो शरीर का होता है वो आप लोग का प्रभावित करता है, है ना। और देखिए इसका जीवाणु नाम जान लीजिए, टेपोन, टेपोन मा है, ठीक है, और टेपोन मा पेलिडम, ठीक है, इसका जीवाणु नाम है। और शिश्न में घाव हो जाता है, इसमें घाव हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये आप लोग का आज के लेक्चर था, ठीक है, जो कि आप लोग का जीवाणु के द्वारा होने वाले रोग था, ठीक है। इसका कौन कौन सा अंग प्रभावित होता है, कौन सी बीमारी से, आ, कौन सा बीमारी का लक्षण कैसा रहता है, ठीक है, जीवाणु के नाम, इन सभी के बारे में दोस्तों हम लोग देखें, ठीक है। यहाँ से आप लोग बता दें दोस्तों हंड्रेड एंड टेन परसेंट की गारंटी देते हैं, आप लोग को पाँच से छः मिनट के वीडियो में ही एक प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। और दोस्तों आप लोग का jharkhand mahila supervisor का आ, किसी भी सब्जेक्ट आप लोग नोट्स चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। आप लोग के लिए नोट्स एकदम मिनिमम कॉस्ट में दोस्तों आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। एग्जाम से पहले दोस्तों आप लोग इस लेवल का तैयारी आप लोग करवा दिया जाएगा कि आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन देखते ही आप लोग बिना ऑप्शन देखे आप लोग टिक लगा दीजिएगा, ठीक है। इस तरह का आप लोग का कंटेंट मिलेगा दोस्तों, ठीक है। एकदम दोस्तों मिनिमम कॉस्ट में, ज़्यादा कॉस्ट नहीं आप लोग को, अ, रखा गया, ठीक है। तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग चाहे सोशलॉजी की बात करते हैं, चाहे होम साइंस की बात करते हैं, चाहे, अ, साइकोलॉजी की बात करते हैं, चाहे किसी भी सब्जेक्ट की बात करते हैं, आप लोग चाहिए तो आप लोग बेधड़क कमेंट कीजिए, आप लोग को, अ, प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार।